Welcome back to trader Sushant. तो गाइज़ आज का जो वीडियो होने वाला है इसमें मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ पाँच ऐसे ट्रेडिंग रूल और प्राइस एक्शन रूल जिससे आप अच्छा खासा पैसा कमा सकते हो। तो गाइज़ मेरे को सबको पता है कि लाइक बहुत सारे लोग लॉस से भी गुजरते हैं, बड़े बड़े लॉस करते हैं, तो उसको आप मिनिमाइज़ करना रहेगा तो आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। आपको ये वीडियो पूरा देखना है एंड आप पूरा देखोगे तो मैं आपको डेफिनेटली बोलता हूँ कि आपका जो ट्रेडिंग है वो ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। एंड मैं गाइज़ एक N I S M certified trainer हूँ, ट्रेडर हूँ, तो आपको मैं बहुत ही अच्छे वे से गाइड कर सकता हूँ। तो ये वीडियो में पूरा टाइम पूरा देखिए, एक सेकेंड भी स्किप मत कीजिए, आपको ये वीडियो डेफिनेटली हेल्पफुल होगा। कैसे करना है तो गाइज़ बहुत सारे लोग बहुत अलग अलग इंडिकेटर यूज़ करते हैं, लाइक आर एस आई हो गया एंड बहुत अलग अलग इंडिकेटर्स है। तो आपको मैं गाइज सजेस्ट करूँगा इफ़ आपको कंसिस्टेंटली ट्रेड करते रहना है। देखो गाइज इंडिकेटर वर्क्स करते हैं, देखो मेरे इसमें मैं भी खुद इंडिकेटर यूज़ करता हूँ, ऐसा नहीं बोल रहा हूँ, मैं वी वैप यूज़ करता हूँ, बट वी वैप का भी एक लाइक साइंटिफिक और थेरेटिकल वैल्यू रहता है। तो इफ़ आप वी वैप का लाइक देखें तो वॉल्यूम वेटेड एवरेज प्राइस रहता है, तो वॉल्यूम कहाँ है और उसके अकॉर्डिंगली प्राइस कौन सा लाइक एक्चुअली मतलब वी वैप से कैसे आप एंट्री ले सकते हो कि लाइक एक्चुअली ये चीज़ का वॉल्यूम से आप वेटेड निकालो तो एक्चुअली इसका प्राइस इतना इतना रहना चाहिए। तो ये जगह पे एकदम ये जो स्टॉक और ये भी जो भी इंडेक्स है और जो भी कुछ भी है वो ग्रेट अपॉर्चुनिटी है। तो समझो कि एक्स वाई जेड स्टॉक का वी वैप पाँच सौ है एंड स्टॉक ट्रेडेड कर रहा है पाँच सौ दस पे, तो उसका जो एग्जैक्ट प्राइस है बाय करने का वो है पाँच सौ रुपया। तो ये ऐसा वी वैप चीज़ें बताता रहता है। तो गाइज़ उसके पहले लाइक इन डीप में जाने से पहले मैं आपको बताने वाला हूँ कि वीडियो आपको पूरा देखना है गाइज़। देखो आपको एक अच्छा ट्रेडर बनना है। देखो गाइज़ ट्रेडिंग थोड़ा डिफिकल्ट चीज़ है, बट ऐसे नहीं है कि आप उसको खुद कभी सीख नहीं पाओगे। दो चार नियम है जो आपको डिसिप्लिन से फॉलो करना है और आप सच में इंटरेस्टिंग रहोगे ट्रेडिंग के लिए। तो ये वीडियो पूरा देखिए एंड then ये ये चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं पूरा चीज़ें फ्री ऑफ कॉस्ट में लाने वाला हूँ। एंड जो चैनल का बेल बटन है उसको भी प्रेस कीजिए, ठीक है। तो कैसे गाइस आप देखोगे बट आप नए जो वीडियो आने वाले हैं वो नहीं देखोगे, तो आपको जो नए नए मेरे रूल्स और जो भी नई STRATEGY रहेगी उससे आप अनअवेयर रहोगे, ठीक है। तो डेफिनेटली सब्सक्राइब कीजिए। तो अभी अपन चलते हैं STRATEGY के ऊपर और जो PRICE ACTION मैं बताने वाला हूँ उसके ऊपर, ठीक है। तो अभी आपको मेरा nifty फिफ्टी का चार्ट शो हो रहा रहेगा। ये जो ई एम ए वगैरह है इसके बारे में मैं थोड़ा आपको लास्ट में बताऊंगा कि ई एम ए का क्या STRATEGY है, तो उसके लिए आपको लास्ट तक रुकना है, वो आप कैसे यूज़ कर सकते हो वो भी बताने वाला हूँ।
तो अभी अपन आते हैं PRICE ACTION के STRATEGY पे गाइस। तो PRICE ACTION गाइस आपको यूज़ कैसे करना है गाइस, तो मैंने बहुत लोग देखे और मैं सेशन भी लेता हूँ live trading का, लोगों के साथ ट्रेड करता हूँ। तो मैंने एक चीज़ नोटिस की है कि बहुत सारे कोर्सेस उन्होंने किए रहते हैं तो एक चीज़ फॉलो करने को नहीं जमता। सेकेंड इशू आता है कि लोग क्या करते हैं, ट्रेडिंग तो करते हैं बट वो वॉल्यूम को ज़्यादा प्रायोरिटी नहीं देते, एक सेकेंड गलती आता है। थर्ड गलती क्या आता है, ट्रेडिंग तो करते हैं, अच्छा खासा ट्रेडिंग भी करते हैं, बट जो रिस्क मैनेजमेंट है, रिस्क का जो मैनेजमेंट है वो करना भूल जाते हैं। तो रिस्क मैनेजमेंट भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड मैंने, मैंने ये चीज़ भी देखा है कि लाइक, अ, वो एनालिसिस जो भी रहेगा, अ, चार्ट में, वो वन आवर के टाइम फ्रेम में करते हैं। वन आवर का जो टाइम फ्रेम है उसमें एनालिसिस कर लेंगे, बट जो ट्रेडिंग है वो पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में करते हैं। तो ये भी एक गलत चीज़ है मेरे अकॉर्डिंगली कि आप जो टाइम में ट्रेड कर रहे हो वही टाइम में गाइज आपको ट्रेडिंग का भी, आ, लाइक, आ, आ, करना है। लाइक मैं बता रहा हूँ, मतलब इन द सेंस देखो अभी ये एक इंपॉर्टेंट लेवल है, ठीक है। ये मेरे को कैसे पता चलेगा, मैं फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम में जाता हूँ कि इसको कभी बैक टेस्ट किया है क्या, हाँ बाबा इसको पहले भी एक बार टेस्ट हो चुका है, ठीक है। तो इसके वजह से ये लेवल इंपॉर्टेंट है, समझ रहे हो। तो ऐसा मतलब नहीं कि यही लेवल के बेसिस में मैं, अ, ट्रेड करने वाला हूँ, ठीक है। अभी देखो ये जो एक PRICE ACTION है वो फाइव मिनट के टाइम फ्रेम में कितना अच्छा है, आप देख रहे हो, ऊपर गया, नीचे गया, ऊपर गया, ऊपर जाके एक PRICE ACTION फॉर्म किया, अच्छा रिस्क रिवॉर्ड है, एंट्री यहाँ जगह पे कितना अच्छा एंट्री है, टारगेट इतना बड़ा, समझो स्टॉप लॉस टारगेट इतना अच्छा बेस्ट एंट्री। तो आपको ये फिफ्टीन मिनट और थर्टी मिनट के टाइम फ्रेम में मिलेगा क्या गाइस, नहीं। तो अभी और एक पॉइंट है जो गलती है आपका, आपको पहले ही मैं समझा के रख रहा हूँ कि जो एनालाइज करोगे आप, सपोर्ट और रेजिस्टेंस जो बड़े वाले हैं वो आप ड्रॉ कर सकते हो फिफ्टी और थर्टी मिनट टाइम फ्रेम में, बट जो इंट्राडे की इंपॉर्टेंस है वो आपको ड्रॉ करने हैं फाइव मिनट के टाइम फ्रेम में ही। जैसे मैंने ये ड्रॉ किया, जैसे मैंने ये ग्रीन वाला, अ, सॉरी ब्लू वाला लाइन जो ड्रॉ किया है वो, तो आपको स-, मेरा फोर्थ पॉइंट भी क्लियर हो चुका है। आपको ड्रॉ करना है। अभी देखो ये जो इंपॉर्टेंट लाइन है आप इसको थर्टी मिनट के टाइम फ्रेम में बहुत ही क्लियरली देख सकते हो। अ, दो मिनट चार्ट लोड हो रहा, हो रहा है। Actually I guess so wifi का मैं रेंज के लाइक, अ, थोड़ा आवाज़, अ, घर से थोड़ा दूर रहे, इसलिए मैं थोड़ा, अ, लाइक आउटसाइड घर के बैठता हूँ, इसीलिए थोड़ा, अ, वाईफाई का रेंज का इशू है। तो अभी बैक टू टॉपिक आते हैं। आप देखो कि ये थर्टी मिनट के टाइम फ्रेम में को क्लियरली नोटिस हो रहा है कि ये कितना अच्छा डिमांड सप्लाई जोन है। एक बार, दो बार और तीन बार ये इसको टेस्ट किया है, ठीक है। तो ये डिमांड सप्लाई जोन मेरे को बड़े टाइम फ्रेम में पता चला, तो इसके यूज़ करके मैं इसको करूँगा। आप ऐसा एक, एक ट्रेंड लाइन निकालोगे थर्टी मिनट के टाइम फ्रेम में और ट्रेड लोगे थर्टी मिनट के टाइम फ्रेम से गिरेगा तो ऐसा नहीं होगा। तो ये बात क्लियर कर देना। तो अभी आते हैं अपना, अ, लाइक PRICE ACTION कैसे करना है, आपको एनालाइज कैसे करना है स्टॉक को, वो सारा चीज़ें मैं आपको क्लियर करने वाला हूँ कि बेसिकली एनालाइज करना है आपको तो आप कौन से कौन से पॉइंट्स देखना ज़रूरी है।
तो गाइज आपको कभी भी ध्यान रखना है कि आप जब भी ट्रेडिंग करते हो तो आपको ट्रेडिंग में मैं सारा चीज़ें डिलीट करता हूँ, आपको थोड़ा भी कंफ्यूजिंग नहीं चाहिए। तो आप ये देखो कि चार्ट का सेंटीमेंट क्या है, चार्ट बताना क्या चाहता है, ठीक है। अभी देखो ये गैप ओपन हुआ, बट देखो आप जो विक फॉर्म हो रहा है, ये जो भी है, ये कैंडल का विक फॉर्म हो रहा है, इससे क्या इंडिकेशन हो रहा है कि ऊपर से जो पंद्रह सात सौ और पंद्रह आठ सौ का जो लेवल है वो क्रूशल होने वाला है। लाइक फिफ्टीन सेवन फिफ्टी का है जोन, उधर से एक बड़ा कैंडल आया गाइज, मतलब इतना बड़ा वॉल्यूम था बट ऑल्सो उधर से एक रिजेक्शन आया। इसका मतलब क्या है कि पंद्रह सात सौ पचास के ऊपर nifty जाना डिफिकल्ट है। तो आपको अच्छा रिस्क रिवॉर्ड लेके इधर कॉल शॉर्ट करने पे और पुट बाय करने में कोई भी इशू नहीं होना चाहिए। उसके बाद बेस्ट एनालिसिस और क्या हो सकता है, आप आपको जब भी ट्रेड करते हो तो आपको अपॉर्चुनिटी फाइंड आउट करना है। अभी देखो स्मॉल अपॉर्चुनिटी है, ये एक अच्छा जोन है, Price Action फॉर्म कर रहा है। उसके बाद जब भी गैप अप गैप डाउन होता है तो उसका जो फर्स्ट कैंडल का लो रहता है एंड जो हाई रहता है वो भी एक अच्छा क्रूशियल लेवल रहता है, ठीक है। तो अभी ये हाई और लो है तो ये भी एक सपोर्ट और रेजिस्टेंस की तरह बिहेव करता है। तो अभी देखो ये लेवल ब्रेक हो गया, एक Price Action फॉर्म हो तो आप उसमें एंट्री ले सकते थे इधर, ठीक है, स्टॉप लॉस आपका इधर। तो ऐसे आपको ट्रेड करना है गाइस, बड़े मुँह आ सकते, छोटे मुँह आए तो छोटा स्टॉप लॉस रखो। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप जब भी ट्रेड करते हो तो आपका जो रिस्क रिवॉर्ड है उसमें जो आपका लाइक मतलब समझो कि रिस्क आपका रहेगा पाँच सौ रुपये का पर लॉट, तो आपका जो टारगेट रहना चाहिए वो मिनिमम मिनिमम थाउजेंड रुपीज़ का रहना चाहिए गाइस। आई होप आपको क्लियर हो रहा है। जब भी आप लाइक ट्रेड लेते हो तो आपको पहले से पता रहना चाहिए कि मेरा स्टॉप लॉस कितना रहना चाहिए। लोग क्या करते हैं गाइस, ट्रेड में एंट्री कर लेते हैं, उन लोगों को पहले से कुछ नहीं पता रहता कि मेरा मैक्स स्टॉप लॉस कितना रहना चाहिए, मेरा मैक्स लॉस कितना होना चाहिए, मेरा मैक्स प्रॉफिट कितना मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ ये ट्रेड के पीछे। तो गाइस ये ट्रेडिंग एक बिजनेस ढूंढो। आप देखो कभी भी गैम्बलिंग करते हो तो आपको पता नहीं रहता कि आपको कितना प्रॉफिट होगा कितना लॉस होगा, ठीक है। बट आप जब भी कोई बिजनेस करते हो तो आपको पता रहता है कि मैं ये बिजनेस से लॉस हुआ तो मेरा इतना लॉस होता हो सकता है। मैं समझो कोई फूड का बिजनेस डाल रहा हूँ तो फूड के बिजनेस में मैं ये नया STRATEGY मतलब एक नया फूड क्रिएट कर रहा हूँ तो समझो ये फ्लॉप हो गया तो मेरे को मैक्स कितना लॉस हो सकता है और हुआ तो कितना प्रॉफिट हो सकता है, मेरे बिजनेस में कितना ग्रोथ आ सकता है। तो आपको भी ट्रेडिंग में सेम करना है। मैं ये ट्रेड में एंट्री ले रहा हूँ मैं तो मेरे को कितना मैक्स लॉस हो सकता है, ठीक है। तो ये सारा चीज़ है, क्योंकि गाइस ये बिजनेस की तरह देखो, रिस्क मैनेजमेंट की तरह देखो, आप क्या करोगे दो हज़ार का लॉस लोगे और हज़ार का प्रॉफिट लोगे तो ऐसा चीज़ें नहीं है। आपका कितना भी Price Action बेस्ट रहने दो, आपको एंड में लॉस ही होगा।
आई होप आपको मेरा कंसर्न समझ रहा है, मैं जो वे से आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ वो आपको समझ रहा है। आप कोई भी चीज़ें बिजनेस की तरह देखो। तो अभी PRICE ACTION आपको थोड़ा, क्योंकि देखो आप, आपको साइकोलॉजी पे वीडियो चाहिए तो मैं डेफिनेटली बनाऊंगा डिटेल में, उस, उसका आप कमेंट करके बता दो मेरे को कि आपको वीडियो चाहिए। बट आपको ये समझ रहा है कि PRICE ACTION मैं कैसे यूज़ करता हूँ कि थर्टी मिनट्स पे आप जाके एक इंपॉर्टेंट लेवल्स ड्रॉ कर सकते हो। थर्टी और फिफ्टीन में फिफ्टीन मिनट अभी के लिए प्रेफर कर रहा हूँ। आ, एक देख सकते हैं कि एक जोन किधर क्रिएट हो रहा है, ये वाला एक जोन क्रिएट हो रहा है। आप इसको क्या कीजिए, एक रेक्टेंगल शेप में आप इसको ड्रॉ कीजिए, क्योंकि जो डिमांड सप्लाई जोन रहता है गाइस वो थोड़ा बड़ा रहता है। क्योंकि आप देखो अभी ये, ये जोन मतलब अप्रोक्सीमेटली यहाँ तक आता है, ठीक है। और रेजिस्टेंस किसको बोलते हैं, ये जो मैं जोन निकाला है, ये जो जोन निकाला है मैंने, उसको रेजिस्टेंस बोलेंगे अपन, क्योंकि वो छोटे टाइम में मैं निकाल रहा हूँ और एक ही लेवल है वो, लाइक, अ, फिफ्टीन सिक्स फिफ्टी फाइव का, बट जोन अलग रहता है। आप कंफ्यूज मत होना, कोई आपको बताएगा नहीं सारा पॉइंट, बट मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो अभी आप और नीचे का जो जोन है वो कौन सा रहेगा गाइज, आप देख सकते हैं ये वाला छोटू सा जोन एक, ये वाला एक नीचे की तरफ का जोन रहेगा। ये एक आप डिमांड और सप्लाई जोन आपने निकाल दिया, क्योंकि देखो आप देख सकते हैं एक अच्छा जोन है, इधर से इधर से इधर से एक रिजेक्शन आ चुका है उधर। तो गाइज आपको ऐसे सारी चीज़ें देखनी है थर्टी फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम में, तभी आप जाके अच्छा ट्रेड ले सकते हो कल के दिन में। तो अभी कल के दिन समझो कि फिफ्टीन सेवन ट्वेंटी सिक्स के ऊपर गैप अप मार्केट खुला, तो मैं उसके अकॉर्डिंगली ट्रेड लेने का ट्राई करूंगा। प्रीवियस सपोर्ट कहाँ है देखूंगा, तो प्रीवियस सपोर्ट मेरे को कहाँ शो हो रहा है, वो ये जोन के इधर, ठीक है, ये जोन में मेरे को शो हो रहा है। और उसके बाद सेकंड जो छोटा वाला सपोर्ट है, छोटा वाला रेजिस्टेंस है, वो कहाँ शो हो रहा है, यहाँ शो हो रहा है, तो मैं उसको भी मार कर देता हूँ, ठीक है। उसके बाद मेरे को नीचे समझो गैप डाउन खुला, इसके, इसके नीचे खुला, तो समझो गैप, गैप डाउन खुला और यहाँ जगह पे जाके एक रिजेक्शन आया, तो मैं स्टॉप लॉस यहाँ पे रख के मैं टारगेट, अ, टारगेट इसके ऊपर रख सकता हूँ, ठीक है। तो आपको स्टॉप लॉस और जो रिस्क मैनेजमेंट है वो लेवल्स के हिसाब से रखना है, तभी जाके आप अच्छा खासा ये जगह से कमा सकते हो। तो अभी ये मैं सारा डिलीट कर देता हूँ, मैं प्लेन चार्ट रखता हूँ गाइस हमेशा, और नए नए लेवल्स ड्रॉ करता रहता हूँ जब भी मेरे को ज़रूरत रहेगी। तो अभी मैं सब कुछ निकाल दिया है, तो आई होप आपको देखो स्क्रीन कितना, जब भी ऐसे ही प्लेन स्क्रीन रखना है और ऐसे ही आपको ट्रेड करना है जैसे मैं बता रहा हूँ। रिस्क मैनेजमेंट जो भी मैंने आपको सारा चीज़ें बताया वैसे ही गाइज यूज़ करो। अभी मैं लास्ट पे जैसे मैंने आपको बताया था इंडिकेटर्स के बारे में, तो गाइज आपको जो सेकंड बेस्ट इंडिकेटर है वीवैप के बाद, तो मैं वीवैप लगा देता हूँ। आ, आपको पहले ही लाइक वीवैप सबसे अच्छा इंडिकेटर गाइज। देखो ज़्यादा इंडिकेटर्स यूज़ मत करना गाइज, मैं जो बोल रहा हूँ, मैं जो बनाता हूँ वही मैं अच्छे इंडिकेटर्स बनाता हूँ। तो आप वीवैप यूज़ कर सकते हो, उसके बाद आप ई, ई एम आई यूज़ कर सकते हो, बोथ आर गुड इंडिकेटर्स।
Volume weighted average price and second है ई एम ए। अच्छे इंडिकेटर्स है। ई एम ए आप कैसे यूज़ कर सकते हो गाइज, आप उसको ई एम ए जब भी यूज़ करोगे तभी आप अल्गो ट्रेडिंग का STRATEGY बिल्डअप कर सकते हो, वो भी अच्छा है। ट्रेडेट्रॉन ये सब है, उसमें अल्गो STRATEGY बिल्डअप करो, आपको अच्छा आर ओ आई आ सकता है उसमें से भी। लाइक आप आ, ये ये ई एम ए नहीं था मैं जो लगाया था, वो दूसरा था, मैं देखता हूँ। बट आप अल्गो, मैं आपको मतलब ढूंढते ढूंढते मैं आप पीछे से सुनिए मैं क्या बोल रहा हूँ कि लाइक आप अल्गो में लाइक ट्रेडेट्रॉनिक सॉफ्टवेयर आप उस पर भी बिल्डअप कर सकते हो, नहीं तो कोई भी अल्गो मतलब कोई भी कोडर जो बनाता रहता है, आप खुद STRATEGY बैक टेस्ट कीजिए कि आपको कौन सी ई एम आई का STRATEGY अच्छा लग रहा है। मैं मेरा ई एम आई नहीं बताऊँगा आपको, आप खुद का देखो कि कौन से ई एम आई में आपको ज़्यादा ये लग रहा है, क्योंकि खुद भी कुछ मेहनत करो गाइस, तभी जाके आपको इंटरेस्ट बिल्डअप होगा, आपको कुछ समझ में आएगा एंड सारी चीज़ आप खुद ही क्लियर कर सकोगे। तो यही मैं बताने का ट्राई करता हूँ गाइस कि खुद भी एनालाइज करते रहो एंड आपको तभी जाके समझेगा कि चीज़ें कैसे वर्कआउट होती है, ई एम आई कौन सा इंपॉर्टेंट है और क्या क्या करना चाहिए, लाइक जब भी कुछ अपना रिस्क रिवॉर्ड लाइक मिसमैच हो जाता है, ठीक है, तो एंट्री कैसे लेनी चाहिए, ये सारी चीज़ें आपको समझ में आएगी जब भी आप खुद से ट्राई करोगे, ठीक है। तो अभी ट्रिपल ई एम में ये भी नहीं है आई गेस, सो वो मैं ढूंढना पड़ेगा, नहीं तो उसका कोड्स मेरे पास अवेलेबल है, मेरे को उसको मैन्युअली पुट ऑन कर, करना पड़ेगा इफ़ मेरे को यहाँ से नहीं मिला तो। इफ़ आपको भी चाहिए रहेगा तो आपको भी मैं कोड भेज दूंगा, आप मेरे को व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो। ट्रिपल ये देखो है एक, हाँ मिल गया। तो ऐसे बहुत सारे थ्री एम है। आप देखो अभी मैं आपको बता ही देता हूँ, अभी आप इतना वीडियो मतलब इतना दूर तक वीडियो देख रहे हो तो आपको बताने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखो आपको ये सेटिंग भी नहीं ओपन हो रहा है, वेट अ सेकेंड गाइस। तो सेटिंग हाँ ओपन हुआ, स्टाइल हाँ, तो लेंथ देखो आप पहला सात का यूज़ कर सकते हो, सात नहीं तो नौ का यूज़ कर सकते हो, बेस्ट है। उसके बाद ट्वेंटी वन और एक सेकेंड है फिफ्टी, वो वो थ्री आर वेरी गुड. आप इससे कोई भी अल्गो STRATEGY बना सकते हो in five minute of time frame, तो अच्छा रिस्क। बट देखो STRATEGY का एक ही रूल है गाइस, ये ट्वेंटी वन था मेरे, wait a second, nine twenty one and वो नहीं हो रहा है गेस, तो इसमें नहीं हो रहा है, थर्टी बैठ रहा है डायरेक्टली, ट्वेंटी टू ट्वेंटी हो जा, नहीं हो रहा है गाइस, कुछ तो इसमें इशू है आई गेस, सो मेरे को दूसरा ही यूज़ करना पड़ेगा और डायरेक्ट फिफ्टी भी नहीं हो रहा है, तो ठीक है मैं इसको, बट आपको जो बताने का कंसर्न था, अठारह हो गया है गाइस, बट मेरे को ट्वेंटी वन चाहिए था, तो दूसरा देखता हूँ गाइस, बट आई होप आपको गाइस पूरा टॉपिक क्लियर हो गया है कि क्या है ट्रेडरट्रॉन के ऊपर आपको और वीडियो चाहिए। तो ये जो मैं पांच रूल बताया आपको कि PRICE ACTION के सबसे बेस्ट पांच रूल आपको मतलब अच्छे लगे रहेंगे। तो इफ़ आपको अच्छे लगे PRICE ACTION का ये जो भी STRATEGY बता रहा हूँ मैं, तो आप डेफिनेटली चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वीडियो को लाइक कर सकते हो। एंड कुछ भी डाउट रहेगा तो आप कमेंट बॉक्स में मेरा लाइक मेरे से बात कर सकते हो, कुछ भी डाउट पूछ सकते हो। डिस्क्रिप्शन में मेरा व्हाट्सअप का लिंक है, वहाँ से भी आप मेरे को मैसेज कर सकते हो। तो और कुछ ट्रेडिंग रिलेटेड आपको अपडेट चाहिए रहेगा, कुछ नए वीडियो चाहिए रहेंगे तो डेफिनेटली मेरे को मैसेज कीजिए, मैं आपको वो टाइम टाइम दे के आपको हेल्प ज़रूर करूँगा। तो चलो guys, thank you so much for watching this video. I hope you doing great. Take care, bye bye.
This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us. Could, could, could be us.